यस, तो पिछले लेक्चर में आप लोगों ने देखा था कि हम इसका लाइव लेकर के आए हुए थे। मैंने इसका लाइव लाया था लेक्चर। एक समान रूप से आवेशित अत्यंत लंबे पतले छड़ या तार के कारण उससे कुछ दूरी पर स्थित बिंदु पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का व्यंजक का बात करने जा रहे थे। लेकिन हुआ क्या था कि उसमें एकाएक वीडियो कट हो गया था कुछ नेटवर्क इशू के कारण। तो अब सोचे कि सेम चीज़ को लाइव पढ़ाया जाए, उसे बेहतर होगा कि हमने रिकॉर्ड करके वीडियो डालना सोचा। तो चलिए रिकॉर्ड करके हम इसको अपलोड कर देते हैं। फाइव मार्क्स का बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन, मेनली हम लोग का फोकस चल रहा है अभी बोर्ड में जो डेरिवेशन आए हुए हैं फाइव मार्क्स का, थ्री मार्क्स के, टू मार्क्स के, जो भी हैं, तो मेनली फाइव मार्क्स के डेरिवेशन आते हैं। तो आइए हम इस पर फोकस करने जा रहे हैं कि किस तरह से ये डिराइव होगा। लास्ट में थोड़ा सा बच गया था इसका डेरिवेशन, अगर ये कंप्लीट हो जाता तो एक और डेरिवेशन था उसको करके खत्म करते हैं, लेकिन नो टेंशन, आइए इसको फाइनल करते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो देखा जाए बच्चों, गॉस नियम का उपयोग किए बिना पिछले लेक्चर में, जो पिछला लेक्चर हमने बतलाया था गॉसेस थ्योरम का एप्लीकेशन या गॉस लॉ का एप्लीकेशन, उसमें हमने पूरा डिटेल आपको बतलाया था कि किस तरह से, ध्यान दीजिएगा, किस तरह से बिना इंटीग्रेशन के ही या बिना डिफरेंशिएशन का यूज करके ही हम लोग गॉसेस थ्योरम से कैसे इस फार्मूला को डेराइव किए थे। लेकिन अब हम क्या करने जा रहे हैं, तो बिना गॉसेस लॉ के या बिना गॉसेस थ्योरम का एप्लीकेशन का हम लोग डिराइव करने जा रहे हैं कि किस तरह से ये फार्मूला आता है। हाँ, और फार्मूला होता है क्या बच्चों, तो फार्मूला होता है आपका E equal to lambda by two pi epsilon naught into R. अगर दूरी आर होगा तो आर, अगर दूरी ए होगा तो ए। हम लोग आसानी के लिए जब दूरी आर रिप्रेजेंट करते हैं, डिस्टेंस को आर को रिप्रेजेंट किया जाता है एक स्मॉल एलिमेंट से, तो हम लोग उसको ए मान लेते हैं, लंबो दूरी को ए मान लेते हैं। अगर हम उसको ए मानेंगे तो फॉर्मूला में आ जाएगा हम लोग का ए। कैसे, आइए इसको समझते हैं और प्रूफ करने जाते हैं। फाइव मार्क्स का डेरिवेशन आया हुआ गॉसेस लॉ के बिना एप्लीकेशन के, गॉस के नियम का बिना अनुप्रयोग के। चलिए शुरू करते हैं, आइए स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके, चलिए यस शुरू करने जा रहे हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा। एक अत्यंत लंबा तार था जो एक समान रूप से आवेशित था, इस पर आवेश हमने ले लिया है, एक समान रूप से आवेशित था। अत्यंत लंबा का सेंस क्या होता है, ये हमने बहुत बार जिक्र किया है कि उसके दूरी के तुलना में लंबाई बहुत ज्यादा होना चाहिए। तो अब देखिए, तो ध्यान दीजिएगा, ये जो हमने यहां से दूरी लिया है, डिस्टेंस लिया है, वो ए लिया है लंबवत दूरी, यही ए हम लिखे थे बच्चों, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो हमने ए लिखा है, यही लंबवत दूरी हमने लिखा है, ध्यान दीजिएगा, यही वाला लंबवत दूरी। तो ए जो लिखे अगर यही आर लिखते हैं तो यहाँ आर हो जाता। यस तो बतलाइए कि अगर यहाँ ई बराबर है lambda by two pi epsilon into A, यानी इसका मतलब ये वाला हमने डिस्टेंस लिया है। क्यों हम आर नहीं माने हैं यहाँ पे? लास्ट में लोग आर मान सकते हैं तो आर मानेंगे तो आर हो जाएगा फॉर्मूला में, क्योंकि यहाँ हमको एक छोटे से बिंदुवत आवेश मान करके उससे दूरी आर मानना है ना, इसलिए। तो चलिए ध्यान दीजिएगा तो अब क्या कहानी है। सबसे पहले बात, कूलॉम का नियम तब लगता है जब आवेश बिंदुवत हो। कूलॉम्स लॉ तब अप्लाई करते हैं जब आवेश क्या हो, चार्ज क्या हो, पॉइंट चार्ज हो, बिंदुवत हो। ओके, सही है ना? आ, यस, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब देखा जाए, यहाँ पर हमने एक पॉइंट मान लिया, अभी हम नाम देंगे उसको, पहले समझते हैं कि एक छोटा सा भाग हमने माना क्या, तो डीएल। एक छोटा सा भाग हमने माना डीएल जिस पर आवेश है डीक्यू। छोटा सा बिंदुवत भाग माना हमने डीएल जिस पर आवेश है डीक्यू। अच्छा, तो इसके कारण हम लोग निकाल लेते हैं यहाँ पे विद्युत क्षेत्र तीव्रता। वाह, तो डीएल के कारण, डीक्यू आवेश के कारण यहाँ पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता निकालेंगे, तो उसके लिए हम लोग दूरी मान लेते हैं आर, क्योंकि आवेश होना चाहिए विद्युत क्षेत्र तीव्रता के लिए। फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, ई बराबर होता है के इंटू क्यू बटा आर स्क्वायर. विद्युत क्षेत्र तीव्रता का जब हम मान निकालते हैं तो हमको पता रहना चाहिए क्या, दूरी और आवेश। तो आवेश तो पता है छोटा सा भाग, और दूरी आर है। हाँ, इसका एक बात याद रखिएगा, रैखिक आवेश घनत्व लैम्डा है। रैखिक आवेश घनत्व को हम लोग लिखते हैं ऐसे, पहले ये फॉर्मूला क्लियर हुआ, ई बराबर K Q by R square. अब देखिए तो यस, आपको याद होना चाहिए कि lambda equal to D Q by D L. अगर हम छोटा सा आवेश लेंगे, छोटा सा भाग लेंगे तो लंबाई भी छोटा सा लेंगे, और अगर हम बड़े सा बड़ा भाग लेंगे यानी पूरा आवेश लेंगे तो पूरा लंबाई लेंगे। यस, लंबाई अगर हम पूरा ले, जैसे ऐसे हम लिखे तो क्या हो जाएगा, चलिए दोनों चीज लिख देते हैं, lambda equal to D Q by D L, तो D Q equal to lambda into D L. वाह, ध्यान दीजिएगा, लीनियर चार्ज डेंसिटी, रैखिक आवेश घनत्व, किसी भी वस्तु के अगर वह आवेशित वस्तु हो तो उसके एकांक लंबाई में जो आवेश होता है, यानी कहने का मतलब कि एल लंबाई में अगर आवेश ऐसे या या करके एक और चीज लिखते हैं, एल लंबाई में अगर आवेश है क्यू तो एकांक लंबाई में आवेश होगा क्यू बटा एल, और इसी को कहते हैं हम लोग रैखिक आवेश घनत्व। अच्छा, तो लंबाई पूरा तो आवेश पूरा, लंबाई थोड़ा तो आवेश थोड़ा। यस, तो आप बतलाइए, मान लीजिए दस बटा दस तो भी वन, मान लीजिए एक बटा एक तो भी वन, यानी छोटा बटा छोटा, छोटा बटा छोटा तो भी वन, बड़ा बटा बड़ा तो भी वन, वैल्यू सेम है तो रेशियो जो आएगा, कट करके वैल्यू जो आएगा वो सेम आएगा। यस, तो छोटे से आवेश का बात किया जाएगा तो क्या होगा, lambda equal to D Q by D L, तो D Q equal to lambda into D L. वाह, एल लंबाई में क्यू आवेश तो एकांक लंबाई में क्यू बटा एल, रैखिक आवेश घनत्व, लीनियर चार्ज डेंसिटी। वाह, अब देखिए तो बच्चों, अब हम लोग को यही देखना है कि आवेश जो दिया हुआ है यहाँ डी क्यू, छोटा सा भाग है डी क्यू, इसके कारण यहाँ पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता कितना होगा। पहले कुछ मान लेते हैं सिमेट्री, यहाँ पर जो हाल है ऊपर में वैसा ही हाल हम नीचे मान लेते हैं, एक छोटा सा भाग जिसका लंबाई है डीएल और आवेश है डी क्यू। अरे वाह, अब देखिए तो जरा सा, इसके कारण भी विद्युत क्षेत्र तीव्रता जो आएगा वो आएगा क्या, छोटे से भाग के कारण मान लेते हैं डी ई वन, और यहां छोटे से भाग के कारण मान लेते हैं D E two, D E two. बढ़िया, अब देखिए क्या होगा, डी ई वन और डी ई टू, तो बोलिए प्लस से क्षेत्र रेखाएं दूर जाती हैं, प्लस से क्षेत्र रेखाएं दूर जाती हैं, यहां पे कुछ हम कोण मान लेते हैं अल्फा, तो यहां भी कोण कंफर्म हो जाएगा अल्फा। अब देखिए क्या होगा, ये दूरी है ए, ये दूरी है ए और ये कोण है अल्फा। वाह, अब जरा देखा जाए तो बच्चों हमको क्या चाहिए, आवेश चाहिए और दूरी चाहिए। यस, अब बतलाइए इस पतले से भाग के कारण अगर बात किया जाए, देखिएगा थ्योरी आप लोग लिखिएगा, थ्योरी हम बोल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। एक अत्यंत लंबे पतले, ध्यान से सुनिएगा, एक अत्यंत लंबे पतले एक समान रूप से आवेशित छड़ के कारण उससे ए दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता ई बराबर, ई बराबर lambda by two pi epsilon naught into A होता है, होता है। या इसको इंग्लिश में अगर हम बोले तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, यहाँ पे पॉइंट हम लोग पी मान लेते हैं, थोड़ा देर में मानेंगे जब हम पूरा फाइनल कर लेंगे यहाँ पे कंपोनेंट घटक तोड़ करके। तो electric field intensity at a distance of A from uniformly charged very long thin rod या thin wire is equal to lambda by two pi epsilon into A. अरे वाह, यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड का बात हो गया, विद्युत क्षेत्रता का बात हो गया। अब बताइए ई बराबर आ गया lambda by two pi epsilon into A, यही हम लोगों को लाना है, यही लाना है। अब सोचिए जरा सा कि हमको चाहिए क्या क्या, आवेश चाहिए और दूरी चाहिए, आवेश और दूरी, तो क्या हो जाएगा के क्यू बाई आर स्क्वायर. विद्युत क्षेत्रता अगर हम बात करें तो K Q by R square, तो अत्यंत पतले भाग, ध्यान दीजिएगा, बिंदुवत आवेश डी क्यू के कारण पी बिंदु पर, यहां पी बिंदु लिखते हैं, पहले घटक तोड़ लेते हैं, तो बिंदुवत आवेश डी क्यू के कारण पी बिंदु पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता, तो क्या हो जाएगा बोलिए, बिंदुवत आवेश, बिंदुवत आवेश, बिंदुवत हमने क्यों माना, क्योंकि कूलॉम का नियम तब लगता है जब आवेश बिंदुवत हो, और उसी कूलॉम के नियम से विद्युत क्षेत्रता का सूत्र आता है। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फार्मूला आता है उसी कूलॉम के नियम से, एफ बराबर के क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर से ही तो आता है बच्चों। तो बिंदुवत आवेश डी क्यू के कारण, डीक्यू के कारण आ, इससे आर दूरी पर स्थित स्थित बिंदु P पर, बिंदु P पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता, विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान, वाह, क्या हो जाएगा बच्चों, ध्यान दीजिएगा। डीक्यू आवेश, बिंदुगत आवेश डीक्यू के कारण इस आर दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्रता का मान जो होगा वो क्या होगा, सदिश रूप में लिख लेते हैं, प्लस से दूर विद्युत क्षेत्र रेखाएँ, ध्यान दीजिएगा, प्लस से दूर, प्लस से दूर, away from positive charge, away from positive charge. अब बतलाइए कितना होगा, तो डी ई वन दोनों तो एक जैसा है, डी क्यू के कारण आर दूरी पर डी ई वन और डी क्यू के कारण आर दूरी पर डी ई टू। अब बतलाइए यहां अगर हम बिंदु एम मान लें तो यहां से एल दूरी पर ना डीएल है, अच्छा डीएल जो भाग है पतला सा भाग, अरे जो डीएल एक छोटा सा लंबाई है बिंदुवत जो भाग है उसी पर ना आवेश डीक्यू है, यस। अब बतलाइए यहां से एल लंबाई एल दूरी पर यहां डीक्यू माने हैं और यहां से एल दूरी पर फिर से यहां पर डीक्यू माने हैं और लंबाई डीएल माने हैं, यस। अब देखिए क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। देखिए तो बच्चों डी ई वन का मान मॉड फॉर्मूला क्या होता है, K Q by R square, तो K into D Q by R square, क्या बात है, K into D Q by R square होगा, क्लियर है ना। अब देखिए डी ई वन बराबर आ गया क्या, K into D Q by R square, K into Q by R square, तो K into D Q by R square, यहां तक तो क्लियर होगा सबको। फॉर्मूला होता है K Q by R square, तो K into D Q by R square, yes. चलिए स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, क्लियर। चलिए अब देखिए तो बच्चों सही है ना, सही है, देख लेते हैं, कोई दिक्कत, यस सब क्लियर है, अच्छा है। अब देखिए घटक पहले तोड़ लेते हैं। यहां पर अब हम घटक तोड़ने जा रहे हैं बच्चों, कंपोनेंट लेने जा रहे हैं, तो क्या होगा देखिएगा। अच्छा पहले मान निकाल लेते हैं, मान इसका कितना आता है उसको हम कुछ मान लेंगे, आसानी होगा घटक तोड़ने में, कंपोनेंट लेने में। चलिए पहले यहां तक तो आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, आगे बढ़ते हैं। तो डी ई वन जो आया हम लोग का वो क्या आया, क्या आया, तो डी ई वन जो आया, डी ई वन का वेक्टर का mode D E one, D E one vector का मोड डी ई वन, अच्छा तो के इंटू डी क्यू मतलब लैम्डा इंटू डी एल और बटा आर स्क्वायर. देखिए तो D Q lambda into D L, वाह वाह। अब क्या होगा बच्चों, इसी को हम कुछ मान लेते हैं, एक्स लेट, एक्स माना, अच्छा अब देखिए, उसी तरह से बताइए बच्चों डी टू क्या आएगा? डी क्यू के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र डी वन हुआ। डी क्यू के कारण इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी जो आर डिस्टेंस पे हुआ वो क्या हुआ? डी वन तो उसी तरह से जस्ट सिमिलर एकदम जस्ट उसी के जैसा सिमेट्री है। अरे वाह! तो इसके कारण भी आर दूरी पर विद्युत क्षेत्रता जो होगा, वो वही होगा सेम एकदम डिक्टो। अच्छा सेम होगा। तो क्या बोलिए? Now D E one कितना होगा बच्चों? जल्दी बोलिए। डी ई वन कितना होगा? डी ई वन तो आगे हम लोग का K lambda D L by R square तो डी ई टू कितना आएगा? के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर का मोड। वही सिंपल के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर तो उसी तरह से के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर सेम वैल्यू आएगा। क्या बात है? तो बोलिए क्या जाएगा? D E two K into D Q का वैल्यू अभी तुरंत निकालें लैम्डा डी एल बटा आर स्क्वायर, ये भी तो एक्स आया। अभी बतलाइए, दोनों का मान आपस में क्या है? दोनों का वैल्यू आपस में क्या है? बराबर है। अगर बराबर है तो देखिए क्या फ़ायदा होगा, ध्यान दीजिएगा। अच्छा अगर ये अल्फ़ा है तो ये क्या होगा? ये अल्फ़ा है तो ये भी अल्फ़ा होगा, और ये अल्फ़ा है तो ये भी अल्फ़ा होगा। वर्टिकली अपोजिट एंगल शीर्षाभिमुख कोण है तो बतलाइए कि अगर इसको हम x माने हैं, क्योंकि d1 और d2 का वैल्यू कितना आया है? X, तो बतलाइए क्या होगा बच्चों? इधर हो जाएगा x cos theta, क्योंकि इसको हमने x माना है, इसको भी x माना है, देखिए देखिए। इसको भी हमने d1 को x माना है और d2 को भी x माना है। क्यों? क्योंकि दोनों का मान आपस में बराबर है। अच्छा है। तो अब देखिए आसानी क्या होगा सोल्व करने में। तो यहाँ जो हम घटक लेंगे वो क्या लेंगे? इसका भी मान x है, इसका मान क्या है? मॉड मॉड मैग्नीट्यूड x है, तो इधर होगा x cos theta cos alpha, जिधर कोण उधर cos, जिधर कोण उधर cos घटक कंपोनेंट, जिधर एंगल उधर cos, तो x cos alpha और इस, अच्छा पहले इसका इधर तोड़ लेते हैं, तो x sine alpha, जिधर कोण उधर cos उसके लंबवत साइन, और इधर भी x cos alpha और उसके लंबवत x sine alpha, x sine alpha से x sine alpha cut गया, उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे। इसके बाद का लाइन आप लिखिएगा क्या? उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे। Vertical components cancel to each other. Mind it, ध्यान से समझिएगा बाबू यहाँ पर क्या है, आराम से समझिए। दोनों का मान आपस में क्या आया है? डी ई वन का मान एक्स और डी ई टू का मान एक्स, एक्स माना है हमने, लास्ट में वैल्यू रखेंगे उसका, आसानी के लिए हमने एक्स माना है, नहीं तो लिखने में परेशानियां होती। यहां लिखते हम लोग D E one cos alpha, D E two cos alpha, D E two sine alpha, D E one sine alpha. उससे अच्छा बचने के लिए हमने क्या किया, तो हमने एक्स मान लिया। यस, अब समझिएगा जरा, कि अगर डी वन का बात किया जाए और डी टू का तो डी वन और डी टू का मान बराबर है, वैल्यू इक्वल है, तो उसको हमने एक्स मान लिया, तो जिधर कोण उधर कॉस, ये एक्स है, ई भी क्या है, इसका भी मैग्नीट्यूड मॉड बाबू, ये सदिश है, उसका मान एक्स है, हम लोग हम लोगों ने माना है। तो बतलाइए जिधर कोण उधर कॉस, उसके लंबवत साइन, तो एक्स कॉस अल्फा तो एक्स साइन अल्फा, फिर यहाँ एक्स कॉस अल्फा जिधर कोण उधर कॉस और उसके लंबवत एक्स साइन अल्फा। तो बतलाइए उदग्र घटक एक दूसरे को क्या कर देंगे, निष्फल कर देंगे, vertical components cancel to each other. यहाँ पर हम लोग लिखेंगे बच्चों कि उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे, आप लिखिएगा, इसलिए हम बोल रहे हैं कि टाइम बचे हम लोग का। उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे, vertical components cancel to each other. अरे वाह, अब क्या करें, अब ध्यान दीजिएगा, अब क्या होगा कि अब दोनों ई तो कट गया, तो अब ये दोनों जुड़ जाएगा, सेम डायरेक्शन में है, और ऐसे भी सोचिए प्लस से दूर, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का वैल्यू प्लस से दूर, अवे फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज। अच्छा तो क्या हो जाएगा बतलाइए, दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, अतः अतः क्या हो जाएगा बोलिए, अतः पी बिंदु पर, यहाँ पी अब मान लेते हैं बिंदु आसानी के लिए, यहाँ पे कुछ ऐसे, अब दिखाई दे रहा है साफ साफ कि पी माना हुआ है, अच्छा है। अब देखिए तो अतः पी बिंदु पर क्या हो जाएगा, पी बिंदु पर उत्पन्न कुल विद्युत क्षेत्र तीव्रता, विद्युत क्षेत्र तीव्रता। चलिए अब देखिए तो क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, डी मान लेते हैं तो x cos alpha plus x cos alpha, क्या बात है। अब देखिए तो बच्चों ये दोनों कैंसिल हो गया, उदग्र घटक vertical components cancel to each other, उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे तो बचा कौन, परिणामी x cos alpha plus x cos alpha. अरे वाह, अब देखिए क्या होगा मेरे दोस्त, तो आ गया डी बराबर आ गया टू एक्स कॉस अल्फा। अब देखिएगा, देखिए x cos alpha plus x cos alpha two x cos alpha आ गया, तो डी ई बराबर आ गया टू एक्स किसको माने थे जरा देखते हैं अब, एक्स किसको माने थे, तो के लैम्डा डी एल बटा आर स्क्वायर, के लैम्डा डी एल बटा आर स्क्वायर को एक्स माने हैं इंटू कॉस अल्फा। वाह, अब ध्यान दीजिएगा बच्चों क्या क्या कहानी है। टू तो कांस्टेंट है, ये भी इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट कांस्टेंट है, लैम्डा भी कांस्टेंट है, रैखिक आवेश घनत्व लीनियर चार्ज डेंसिटी, लेकिन अब देखिए क्या होगा, एल आर और कॉस अल्फा। वाह, अगर हम यहाँ पे लंबाई यहाँ लेके चल दें, ध्यान दीजिएगा, तो लंबाई अगर यहाँ लेके चलेंगे तो आर भी बदला, लंबाई भी बदला और अल्फ़ा भी बदला, तीनों बदला। देखिए, अगर यहाँ पे हम थोड़ा सा मिटाएँगे फिर इसको, पहले लिख लेते हैं, देखिएगा, समझिएगा। अगर हम डीएल यहाँ मानते हैं, थोड़ा समझने के लिए ऐसा कर रहे हैं, अगर हम डीएल यहाँ मानते हैं तो देखिए क्या हो रहा है, ध्यान से, लंबाई भी बदला, आर भी बदला और अल्फ़ा भी बदला। मतलब एल भी चेंज हुआ, आर भी चेंज हुआ और अल्फ़ा भी चेंज हुआ। तीन तीन वेरिएबल्स हैं और जब भी इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन किया जाता है मेरे दोस्त, तो हम लोग क्या करते हैं, इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन करते समय सिर्फ़ एक और एक बात का ख्याल रखते हैं कि सारे वेरिएबल्स को, सारे परिवर्तित होने वाले को एक परिवर्तित होने वाले के रूप में बदल दिया जाता है। ओके, अब देखिए तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर हम डीएल यहाँ लेके चल दें तो एल भी बदला, एल भी चेंज हुआ, आर भी चेंज हुआ और अल्फ़ा भी चेंज हुआ। इस चीज़ को क्या करना होगा, एक रूप में बदलना होगा। यस, अब समझिए क्या कहानी है, ध्यान से समझिएगा, एक रूप में बदलना होगा। तो क्या करेंगे मेरे दोस्त, पहले तो इसको आते हैं जो माने हैं। यस, अब देखिए क्या है, तो यहाँ पर क्या आ गया कि अब हुआ क्या कि ये x sine theta, x sine alpha, x sine alpha cut गया, x cos alpha, x cos alpha दोनों सेम डायरेक्शन में है, ऐड हो जाएगा, ये अपोजिट डायरेक्शन में है, कट गया, तो ये दोनों ऐड हो गया, तो क्या आ गया देखिए तो x cos alpha plus x cos alpha. तो जब x cos alpha plus x cos alpha आया तो क्या आ जाएगा, डी बराबर x cos alpha plus x cos alpha यानी two x cos alpha. Yes, तो टू एक्स के जगह k lambda dl by r square, देखिए ना दोनों तो बराबर है। अच्छा, अब इंटू कॉस अल्फा, अब देखिए एल बदलेगा तो डीएल भी बदलेगा, एल चेंज होगा तो डीएल भी चेंज होगा, एल फिर आर भी चेंज हो रहा था, फिर कॉस अल्फा भी चेंज हो रहा था, तो क्यों ना हम सभी को एक फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दें, क्यों ना हम सभी को एक फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दें। कैसे होगा मेरे दोस्त, ध्यान दीजिएगा, कैसे होगा देखा जाए, बतलाइए। D E equal to two K lambda और देखिएगा cos alpha into D L और बटा आर स्क्वायर. अब क्या करना है, तो तीनों को एक फॉर्मेट में अगर बदल दे तो कहानी खत्म। तीनों को हम लोग अगर एक फॉर्मेट में बदल दे, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, two K lambda cos alpha DL बटा आर स्क्वायर, तो ये तीनों तो हम लोग देख रहे हैं क्या, ये तो कांस्टेंट है, ये तीनों परिवर्तित है, तीनों को हम एक रूप में अगर बदल दे तो कहानी खत्म। अब देखिए क्या होगा बच्चों, ध्यान से, डी बराबर two K lambda cos alpha DL बटा आर स्क्वायर. वाह, अब देखिए क्या होगा कहानी। आप ये लिख लिए होंगे, यहीं पे हम एक चीज समझाते हैं आपको, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा उस, इसका, थोड़ा सा मिटाने जा रहे हैं यहाँ पे, हम इस चीज को मिटाने जा रहे हैं, यहीं पे समझाने जा रहे हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा।
यहीं पे समझा दे रहे हैं आपको। यस ओके देखिए, हमको चाहिए क्या? डीएल चाहिए। डीएल चाहिए मतलब एल चाहिए। एल चाहिए। कॉस अल्फ़ा इशारा कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, कैसे सोचना है बच्चों। कॉस अल्फ़ा इशारा कर रहा है कि अल्फ़ा का फॉर्मेट रहने दो, बाकी को अल्फ़ा के रूप में ला दो, कहानी खत्म हो जाएगा। बात को समझिएगा ध्यान से। किसी, देखिए बात यह है, तीन तीन वेरिएबल्स हैं तो तीनों को एक रूप में बदलना है। कॉस अल्फ़ा तैयार है, आया हुआ है, ये डीएल और आर स्क्वायर ये अलग अलग फॉर्मेट हैं। कॉस अल्फ़ा एक अल्फ़ा के फॉर्म में अगर ला दिया जाए सारे को तो काम खत्म। अच्छा इस तरह से, हाँ। और बतलाइए डीएल को भी अगर हम ला लें अल्फ़ा के फॉर्म में तो मजा आ जाएगा। कैसे सोचेंगे, कैसे सोचेंगे, ध्यान दीजिएगा। तो अगर हम बात करें कॉस अल्फ़ा का, तो कॉस अल्फ़ा लेके चलेंगे तो आधार बटा कर्ण हो जाएगा। टेन अल्फ़ा सोचेंगे तो लंब बटा आधार हो जाएगा। सर सोचना कैसे है, समझ में नहीं आ रहा है, ध्यान दीजिएगा कैसे सोचना है। हमको डीएल चाहिए तो एल तो कंफर्म चाहिए, डीएल चाहिए तो एल कंफर्म चाहिए। और ये देखिए क्या है, ए है, ए मतलब लंबवत दूरी, लंबवत दूरी कभी बदलने वाला नहीं है। लंबवत दूरी कह रहा है कि मैं कभी नहीं चेंज होऊँगा, कभी नहीं बदलने वाला हूँ, इसलिए मुझे साथ रखिए। अल्फा को साथ में रखना है क्योंकि कॉस अल्फा पीछे आया हुआ है, अल्फा को साथ में रखना है क्योंकि कॉस अल्फा आया हुआ है। ओके, और आपको एल साथ में रखना होगा क्योंकि डीएल है ही है, डीएल लाना ही है। तो बतलाइए, ए कह रहा है कि मैं कांस्टेंट हूँ, चेंज नहीं होने वाला हूँ। अल्फा कह रहा है कि कॉस अल्फा पीछे आया इसलिए अल्फा के फॉर्मेट में लाइए, और एल कह रहा है कि डीएल है तो मुझे तो लेके चलना ही होगा। अब जल्दी बोलिए कैसे सोचें, परपेंडिकुलर बाई बेस, बोलिए टेन अल्फा लंब बटा आधार, टेन अल्फा लंब बटा आधार। तो बोलिए बच्चों टेन अल्फा अगर हम लेके चलेंगे तो लंब है एल और आधार है ए, तो एल बराबर हो जाएगा ए टेन अल्फा। हमको डीएल चाहिए तो दोनों तरफ अल्फा के सापेक्ष अवकलन कर दिए, ए बाहर, ध्यान दीजिएगा, एल बराबर आ गया ए टेन अल्फा, अल्फा को साथ में चाहिए, एल कह रहा है कि डीएल लाना है तो एल तो रखना ही होगा, और ये कह रहा है कि मैं कभी चेंज होने वाला नहीं हूँ, मुझे साथ में रखिए। अच्छा तो बतलाइए क्या हो जाएगा, tan alpha equal to perpendicular by base, अच्छा है तो L equal to A tan alpha, तो D L by D alpha, देखिए अवकलन किया अल्फा के सापेक्ष, तो यहाँ अल्फा के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो टेन का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर अल्फा, तो डी एल बराबर आ गया A sec square alpha into D alpha. है बच्चों, आया डीएल निकल चुका है, डीएल का वैल्यू आ गया DL equal to A tan alpha का differentiation sec square alpha into D alpha. वाह, अब क्या लाना है, डीएल तो आ चुका है, डीएल तो आ चुका है। अब क्या लाना है मुझे, ध्यान दीजिएगा बच्चों, अब लाना है हम लोगों को आर स्क्वायर. क्या? Are square. अब देखिए तो जरा सा आर स्क्वायर लाने के लिए क्या करें, ये तो कह रहा है कि हम साथ में रहेंगे ही रहेंगे, कांस्टेंट हैं, कभी चेंज होने वाले नहीं हैं। ओके, अब देखिए अल्फा तो साथ में ही रहेगा क्योंकि अल्फा के फॉर्म में ला रहे हैं, ये तो कांस्टेंट है मेरे दोस्त, ये कांस्टेंट है। अल्फा कह रहा है कि हम तो साथ में रहेंगे और आर चाहिए, अभी आर स्क्वायर चाहिए था, तो बतलाइए क्या, ई तो कांस्टेंट है साथ में रहेगा, अल्फा कह रहा है कि मैं तो है ही हूं और यहां पे आर चाहिए, तो बतलाइए क्या ए अल्फा और आर में रिलेशन बोलिए, cos alpha base by hypotenuse, cos alpha आधार बटा कर्ण, तो क्या हो जाएगा कॉस अल्फा इक्वल टू, बोलिए कॉस अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा हो जाएगा base by hypotenuse, cos alpha हो जाएगा बेस बाई हाइपोटेनियस, तो आर बराबर हो जाएगा ए बटा कॉस अल्फा। ध्यान दीजिएगा बच्चों, कॉस अल्फा ए बटा आर, तो आर बराबर ए बटा कॉस अल्फा, तो आर बराबर आ गया क्या, A sec alpha. Cos alpha ऊपर गया, कॉस अल्फा ऊपर गया, तो आर बराबर आ गया A sec alpha. Any doubt, any doubt, no doubt. अब देखिएगा बच्चों क्या है कहानी, ध्यान से समझिएगा। आर बराबर आ गया ए सेक अल्फा, तो आर जब ए सेक अल्फा आया तो यहां से आर स्क्वायर का हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो A square sec square alpha आया कि नहीं आया, आ गया। चलिए पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट जल्दी से, हो गया। चलिए अब चलते हैं यहाँ, देखिएगा डीई बराबर आ गया हम लोगों का, डी बराबर हम लोग का आ गया क्या, तो टू के लैम्डा कॉस अल्फा तो कॉस अल्फा ही है, और डीएल मतलब, डीएल मतलब अभी लाए हैं A sec square alpha D alpha. देखिए डीएल मतलब A sec square alpha D alpha, अच्छा है। और आर स्क्वायर मतलब देखिएगा आर कितना आया है, आर तो ए सेक अल्फा स्क्वायर करेंगे तो दोनों का स्क्वायर होगा। देखिएगा आर मतलब ए सेक अल्फा और इसका होल स्क्वायर। क्या बात है सर, क्लियर हो रहा है। अब बतलाइए तो डी बराबर क्या आ गया बोलिए, डी बराबर क्या आ गया बोलिए तो टू के लैम्डा कॉस अल्फा और into A sec square alpha D alpha और बाई नीचे में भी हो जाएगा A square sec square alpha. देखिए A square sec square alpha क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, एक ये भी कटा, क्या बात है। तो क्या आ गया बच्चों देखिए डी बराबर Two K lambda by A, एक ए से एक ए कट गया, एक बच गया, two K lambda by A और कॉस अल्फा और डी अल्फा आ गया। देखिए तो two K lambda by A और कॉस अल्फा और डी अल्फा आ गया। बैटरी थोड़ा चेंज कर लेते हैं, इसका स्थिति खराब हो रहा है, एक मिनट। चलिए देखिए तो अब यहाँ पर क्या आ गया है कि डी बराबर आ गया हम लोग का two K lambda by A cos alpha D alpha, ठीक है ना? अब सही है ना साउंड? चलिए अब देखिए तो डी बराबर आ गया, डी बराबर two K lambda by A cos alpha D alpha, yes. अब देखिए क्या हमने किया है बच्चों, दो भाग हमने माना है, एक माना है, देखिए एक ही छड़ में, एक ही तार में अगर देखा जाए तो हमने दो भाग माना है। दो भाग मानने का मतलब ऐसे समझिए कि अगर एक जमीन है, एक प्लॉट है, इसको ऐसे समझाने में बड़ा आसानी होता है, बच्चे अच्छे से समझते भी हैं इसको, कि अगर एक जमीन है, एक प्लॉट है, प्लॉट में दो भाई का हिस्सा है, दो भाई का हिस्सा है, तो अगर दो एलिमेंट हमने माना मतलब एक ही जमीन में दो भाई का हिस्सा है, दो भाई का हिस्सा है, तो एक भाई का हिस्सा यहां से लेके ऊपर तक और एक भाई का हिस्सा यहां से लेके नीचे तक। अच्छा, तो एक भाई का हिस्सा है यहां से लेके ऊपर तक और एक भाई का हिस्सा यहां से लेके नीचे तक। कहने का मतलब कि जैसे ही हम लोग बात करें एक प्लॉट में, एक जमीन में, तो जब दो लोगों का हिस्सा है, हमने दो एलिमेंट माना है, दो भाग माना है, दो भाग माना है, तो दो लोगों का हिस्सा है। और जब दो लोगों का हिस्सा है तो एक का हिस्सा होगा यहां से लेके ऊपर तक और एक का हिस्सा होगा यहां से लेके नीचे तक। यस, अब ये समझाने जा रहे हैं बच्चों, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, देखा जाए, ध्यान दीजिएगा, यहां तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जल्दी से फटाफट। चलिए ओके, अब देखा जाए हम लोग का कितना आ गया है। सो देखिए डी बराबर आ गया है हम लोगों का टू के लैम्डा बाई ए, दोनों साइड इंटीग्रेशन कीजिए, जो इंटीग्रेशन कांस्टेंट होता है इंटीग्रेशन से बाहर आ जाता है, अभी तुरंत बतलाते हैं। वाह, देखिए तो डी का इंटीग्रेशन तो इस पूरे का इंटीग्रेशन अच्छा है। अब देखा जाए तो डी का इंटीग्रेशन होगा ई, और अब देखिए टू के लैम्डा बाई ए बाहर, टू के लैम्डा बाई ए बाहर, कॉस अल्फा डी अल्फा। अब देखिए लिमिट थोड़ा सोच समझ के लेना होगा और कहानी खत्म हो जाएगा यहां से। लिमिट अगर हम लोग सोच समझ के ले लिए बस कहानी खत्म। देखिए कैसे, अभी हम तुरंत बतलाए हैं कि एक दो भाइयों का हिस्सा इस पूरे जमीन में है, मान लीजिए यहां से यहां तक पूरा प्लॉट है, उसमें दो भाइयों का हिस्सा है, तो एक भाई का हिस्सा आधा में होगा, तो आधा मिटा देते हैं। चलिए ऐसे समझते हैं। अब बतलाइए यहां पर हमने जो दूरी माना है वो ए माना है। अब इंटीग्रेशन कैसे करेंगे सो समझिए, अनंत लंबाई का है, बहुत ही अधिक लंबा है, बहुत अधिक लंबा का सेंस।
दूरी के तुलना में लंबाई बहुत ज़्यादा। ध्यान दीजिएगा, दूरी के तुलना में, इस दूरी के तुलना में जो है वो लंबाई बहुत ज़्यादा है। माइंड it, ध्यान से बच्चों, इसके तुलना में देखिएगा कैसे, इसके तुलना में इसका लंबाई बहुत ज़्यादा है, इस दूरी के तुलना में लंबाई बहुत ज़्यादा है। तो बतलाइए धीरे धीरे अगर हम बढ़ेंगे, यही ना अल्फा माने थे यहीं पर, यही ना अल्फा था, तो धीरे धीरे जब लंबाई बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा तो बतलाइए तो क्या होगा, और लंबा और लंबा और लंबा लेके चलेंगे। यहाँ पर हम एक ही भाग मानना है, यहाँ से लेके ऊपर तक, तो बतलाइए यहाँ पर छड़ ही नहीं है तो कोण ज़ीरो। एक भाग, दो भाइयों के हिस्सा में से हम एक भाई का हिस्सा का बात कर रहे हैं बच्चों, तो एक भाई का हिस्सा यहाँ से लेके ऊपर तक है, तो मतलब क्या कि यहाँ पर लंबाई नीचे नहीं है तो कोण ज़ीरो, नीचे लंबाई नहीं है तो कोण ज़ीरो। किसका? एक भाई का हिस्सा, एक भाई का हिस्सा, तो लंबाई नहीं तो कोण ज़ीरो। और जब लंबाई सबसे ज्यादा ऊपर और ऊपर जाएँगे और ऊपर धीरे धीरे बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, एक ऐसा हाल होगा कि जब बहुत लंबा है तो ये कोण 90 डिग्री हो जाएगा, यानी alpha equal to 90 degree, pi by two radian. अरे वाह, 90 degree pi by two radian. बात को समझिएगा, लिमिट सिर्फ अच्छे से समझ लीजिए, कहानी खत्म हो गया। तो देखिए, तो जैसे ही हम इसका बात करेंगे तो इस छड़ का अगर हम बात करने जा रहे हैं एक समान रूप से आवेशित, तो हम एक भाई का हिस्सा का बात किए हैं ऐसे, यहाँ से लेके ऊपर तक, नीचे वाला नहीं, दो भाग लिए हैं, दो में से एक का हिस्सा, एक का हिस्सा यहाँ से वहाँ तक होगा, ऊपर तक होगा। अच्छा है, तो बतलाइए तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ से लेके ऊपर तक, तो यहाँ पर जो कोण होगा, यहाँ पे छड़ अब नीचे है ही नहीं, तो कोण ज़ीरो डिग्री, ज़ीरो डिग्री। और बतलाइए जब धीरे धीरे ऊपर बढ़ते जाएँगे बढ़ते जाएँगे बढ़ते जाएँगे तो कोण नब्बे डिग्री, यानी pi by two radian. Clear? यानी कोण कहाँ से कहाँ तक, लिमिट कहाँ से कहाँ तक, ज़ीरो डिग्री से लेकर के नब्बे डिग्री तक, ज़ीरो से नब्बे तक। अरे वाह, तो बतलाइए क्या हो गया ये बराबर two K lambda by A, cos alpha का होता है इंटीग्रेशन माइनस साइन अल्फा का होता है माइनस कॉस अल्फा, साइन का माइनस कॉस, कॉस का होता है साइन, कॉस का होता है साइन अल्फा, ज़ीरो से लेके पाई बाई टू। साइन का इंटीग्रेशन होता है minus cos, mind it, sine का डिफरेंशिएशन होता है कॉस, लेकिन साइन का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस, कॉस का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन, लेकिन इंटीग्रेशन होता है प्लस साइन। अरे वाह, तो upper limit minus lower limit, तो equal to two K lambda by A और साइन अपर लिमिट और माइनस साइन लोअर लिमिट। अब बतलाइए क्या होगा, E equal to two K lambda by A sine ninety one minus sine zero zero. आया बच्चों, तो बोलिए क्या हो जाएगा जल्दी से, इक्वल टू आ गया हम लोग का टू के लैम्डा बाई ए, ये भी आप कह सकते हैं फॉर्मूला। और इसी से आता है इक्वल टू टू के के जगह one by four pi epsilon naught और लैम्डा बाई ए, तो दो दूना चार, तो ई बराबर आ गया क्या, lambda by two pi epsilon naught into A. ये बच्चों lambda by two pi epsilon naught into A, क्या बात है। इसको थोड़ा अजीब लग रहा है, इसको थोड़ा हटा देते हैं। देखिएगा दो दूना चार हो गया। यस, अब बतलाइए बच्चों, यहां से आ गया टू के lambda by A, sine cos का इंटीग्रेशन, कॉस का इंटीग्रेशन होता है साइन, तो कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन हो गया साइन अल्फा, जीरो से लेके पाई बाई टू तक, sine upper limit minus sine lower limit, तो साइन 91 साइन जीरो जीरो आ गया टू के lambda by A. Vector form वगैरह हम लिखे थे पिछले, जब हम गॉसेस थ्योरम का एप्लीकेशन कर रहे थे उसमें वेक्टर फॉर्म भी लिखे थे। लंबवत है, विद्युत क्षेत्रीयता आगे की ओर है, इसके तल के लंबवत है, सतह के लंबवत है, तो एन कैप लिखे थे, परपेंडिकुलर था, वहां हम लिख चुके हैं, यहाँ इसलिए यहाँ नहीं लिख रहे हैं, यहाँ डायरेक्ट लाना है हम लोगों को क्या, तो टू के का value one by four pi epsilon naught lambda by A, तो दो दूना चार आ गया क्या, यहाँ लिख लेते हैं चलिए, तो ई इक्वल टू हम लोग को फॉर्मूला आ गया lambda by two pi epsilon naught into A. यही तो प्रूफ करना था बच्चों फाइव मार्क्स का। ओके, जल्दी कीजिए, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़े बाबू। यस, अब ध्यान दीजिएगा, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं, देखिएगा, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं एक समान रूप से आवेशित रिंग के केंद्र से जाने वाले अक्ष पर विद्युत क्षेत्रीयता के व्यंजक का। सही है ना, साउंड वगैरह में दिक्कत थोड़ा देख लेते हैं, सही है, वाह। चलिए अब देखिए, एक समान रूप से आवेशित रिंग के केंद्र से जाने वाले अक्ष पर विद्युत क्षेत्रीयता का व्यंजक, expression of electric field intensity at the axis passes through the centre of uniformly charged ring. Yes, अब देखिए इसको दो तरह से बनाया जा सकता है, एक तो हम लोग बना सकते हैं आवेश लेकर के, और एक बना सकते हैं रैखिक आवेश घनत्व बना लेकर के। रिंग मतलब क्या कि एक ऐसा रिंग बना हुआ है और उस पर आवेश ऐसे है वितरित एक समान रूप से, इस रिंग पर आवेश है। तो बतलाइए जब रिंग पर आवेश होगा तब क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, इस रिंग पर आवेश है तो जैसे इस रिंग पर आवेश है तो कह रहा है कि इसके केंद्र से जाने वाले अक्ष पर, मतलब इस अक्ष पर, इसके ये जो रिंग है उसके केंद्र से जाने वाले अक्ष पर, यानी कि the axis passes through the centre of the uniformly charged ring, circular ring, उसके सेंटर पर मैग्नेटिक, उसके एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड ज्ञात करना है हम लोगों को, विद्युत क्षेत्रीयता का मान ज्ञात करना है, मैग्नेटिक फील्ड नहीं इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड नहीं इलेक्ट्रिक फील्ड। तो बतलाइए, एक समान रूप से आवेशित जो रिंग है उसके केंद्र से जाने वाले अक्ष पर विद्युत क्षेत्रीयता का मान ज्ञात करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालना है, उसके सेंटर से जाने वाले एक्सिस जो है परपेंडिकुलर एक्सिस, इस सरफेस के परपेंडिकुलर एक्सिस, उस एक्सिस पर हमको इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू निकालना है। यस, तो आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं, देखा जाए क्या है कहानी, ध्यान से समझिएगा। आइए, तो यहाँ पे हमने एक रिंग मान लिया। अब रिंग को हम ऐसे बनाते हैं बोर्ड पे समझने के लिए, उसी रिंग को हमने क्या कर दिया, अब ऐसे बना लिया, यानी रिंग कुछ ऐसा है, ध्यान दीजिएगा, रिंग कुछ ऐसा है। तो अब क्या होगा, इसके केंद्र से जाने वाले अक्ष पर एक्स दूरी पर हम लोगों ने एक पॉइंट माना P, यहाँ पे पॉइंट P मान लेते हैं। और यहाँ पर जो आवेश है बच्चों, इस पर जो आवेश है वो एक समान रूप से वितरित है, इस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है ये। अब देखिए, पूछ रहा है इस रिंग पर आवेश है जो, उसका रैखिक आवेश घनत्व तो लैम्डा है। अगर आवेश क्यू रहेगा तो क्यू के फॉर्म में बात करेंगे और लैम्डा रहेगा तो लैम्डा के फॉर्म में बात करेंगे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। अगर आवेश पूरा क्यू रहेगा तो क्यू के फॉर्म में, लैम्डा तो लैम्डा के फॉर्म में, और कुछ नहीं सोचना है, बस इतना सोचना है। देखिएगा, लैम्डा बराबर होता है क्यू बटा एल। अगर एक विमीय हो, अगर वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट हो, एक विमीय हो जिस पर आवेश अगर हो, तो लैम्डा बराबर क्यू बटा एल। और यहाँ बोलिए एल कितना, तो इसका त्रिज्या आर है, बड़ा आर. तो बोलिए क्यू बटा लंबाई मतलब परिधि, लंबाई मतलब लेंथ मतलब सरकमफेरेंस ऑफ द सर्कल, यानी टू पाई आर. कुछ नहीं, बस ध्यान रखना है क्या कि अगर लंबाई का बात किया जाए मेरे दोस्त तो एक विमीय है, अगर वृत्ताकार रिंग है, अगर रिंग है तो रिंग का बात, अगर प्लेट रहता तो क्षेत्रफल लेते हैं, पाई आर स्क्वायर लेते हैं। एक विमीय रहेगा तो लंबाई लेंगे, वन डायमेंशनल रहेगा तो लेंथ लेंगे, टू डायमेंशनल रहेगा तो एरिया लेंगे, और थ्री डायमेंशनल रहेगा तो वॉल्यूम लेंगे, आयतन लेंगे। अच्छा, तो बतलाइए लैम्डा बराबर क्यू बटा एल, एल मतलब इसका लंबाई कितना होगा इस रिंग का, तो टू पाई आर होगा। बस कुछ नहीं करना होगा। अगर क्यू के फॉर्म में लाना होगा तो क्यू इक्वल टू लिख लेंगे क्या, यहां से क्या आ गया, क्या आ गया, लैम्डा इक्वल टू आ गया क्यू बटा two pi r. Therefore Q equal to lambda into two pi r, बस खत्म, कहानी खत्म। तो बोलिए अगर क्यू के फॉर्म में लाना रहेगा तो लैम्डा के जगह पर रख देंगे Q by two pi r, Q के फॉर्म में ला, लाना रहेगा तो lambda equal to Q by two pi r, और अगर लैम्डा के फॉर्म में लाना रहेगा तो क्यू के जगह lambda into two pi r, that's all. Okay, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं बाबू, एक छोटा सा भाग मानते हैं जस्ट उसी तरह से। आइए देखिए, हमने एक छोटा सा एलिमेंट माना, बिंदुवत आवेश, ध्यान देना है, बिंदुवत पॉइंट चार्ज, पॉइंट चार्ज। तो पॉइंट के जैसा हम लोगों को अगर मानना है तो देखिए तो क्या कहानी है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे पॉइंट चार्ज है जिसको हमने डीक्यू माना, लंबाई डीएल छोटा सा भाग और आवेश डीक्यू, ऐसा ही तो पीछे माने थे। अब ध्यान दीजिएगा, कोई दिक्कत किसी को नहीं ना। चलिए अब बतलाइए, यस, प्लस से क्षेत्र रेखाएं कहाँ जाती हैं? दूर। प्लस से क्षेत्र रेखाएं कहाँ जाती है? दूर। एकदम सोचना वैसा ही है बाबू, इसीलिए हम दोनों को एक साथ रखे हैं। जस्ट जैसे हमने पिछले में सोचा वैसा ही हम लोग इसमें सोच रहे हैं। जस्ट सोचने का तरीका सेम है, एकदम वे जो है मेथड है वो एकदम सेम है, सिमिलर है। तो कैसे, आइए देखिए, प्लस से दूर तो डी ई वन, वाह। और यहां पर भी हमने एक छोटा सा भाग मान लिया, ऐसे बहुत सारे भाग होंगे रिंग पे। देखिए ये रिंग है, उसमें अगर यहां दो भाग लेंगे तो उसके कारण आगे हो, ऐसे होगा, और ऐसे होगा तो दो घटक कट जाएंगे और दो घटक आगे बढ़ जाएंगे। उसी तरह से अगर यहां मानेंगे तो इसके कारण ऐसे होगा जैसे अभी जा रहा है, और एक इसके कारण जाएगा डीएल, और यहां पर डी क्यू, तो यहां पर ऐसे होगा, ऐसे होगा। तो बतलाइए बच्चों कि अब इसके कारण क्या होगा, तो इसका घटक इधर, इसका घटक इधर आएगा, इसका कंपोनेंट और इसका कंपोनेंट इधर आएगा, और लंबवत वाला कट जाएगा जस्ट पिछले के जैसा। तो अब देखिए क्या होगा, ये दूरी हम लोग अक्सर आर माना करते हैं, छोटा R, formula K Q by R square, K Q by R square लगाते हैं बच्चों। अब बतलाइए यहाँ पर हमने कौन कुछ मान लिया अल्फा, यहाँ भी हम लोग कौन कुछ मान लिए अल्फा। अब बतलाइए क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, अगर ये अल्फा है तो देखिए तो क्या होगा, ये अल्फा तो ये भी अल्फा, और ये अल्फा तो ये भी अल्फा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, तिरछा विमुख कोण होगा कि नहीं होगा, एकदम वो ऐसा ही सोच रहे हैं बच्चों। एक पतला सा भाग हमने क्यों माना, क्योंकि कूलॉम का नियम तब लगता है, कूलॉम्स लॉ तब अप्लीकेबल होता है जब चार्ज पॉइंट चार्ज हो, और उसी कूलॉम्स लॉ से विद्युत क्षेत्रीयता का सूत्र आता है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मूला आता है। तो बतलाइए क्या होगा, यहां से विद्युत क्षेत्रीयता का सूत्र हम तब लगाएंगे, सिर्फ और सिर्फ तब लगाएंगे जब आवेश बिंदुवत हो, चार्ज पॉइंट हो। Point charge is just like a point charge. तो अब बतलाइए क्या होगा, प्लस से दूर, प्लस से दूर। तो बतलाइए अब हम क्या लिखेंगे, एक समान रूप से आवेशित रिंग, ध्यान दीजिएगा, या ऐसे, आर त्रिज्या वाले एक समान रूप से आवेशित रिंग के केंद्र से जाने वाले अक्ष पर, केंद्र से एक्स दूरी पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता के इंटू क्यू एक्स बटा R square plus X square का पावर थ्री बाई टू होता है। अरे वाह, के क्यू एक्स बटा R square plus X square का पावर थ्री बाई टू होता है। ये हम लोग लिखेंगे थ्योरी में। फिर लिखेंगे क्या कि बिंदुवत आवेश डीक्यू के कारण आर दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता। अब डायरेक्ट समझिएगा थ्योरी कैसे लिखना है। अब यहाँ पे थ्योरी क्या लिखेंगे, यहाँ पे थ्योरी लिखने के बाद ही चिपका देंगे। अभी जस्ट बोले हैं रिंग वाला कि रिंग के कारण विद्युत क्षेत्र तीव्रता इतना होगा। फिर डीक्यू के कारण आर दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या होगा, सो देखिए ऐसे लिखेंगे कि इस रिंग के बिंदुवत आवेश डीक्यू के कारण इससे आर दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता डीई वन और इसके कारण कितना बच्चों, तो डीई टू। देखिए तो, देखिए तो डीई टू। अब ध्यान दीजिएगा कैसे लिखेंगे, समझिएगा। रिंग पर एक बिंदुवत आवेश डीक्यू के कारण इससे आर दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र तीव्रता डीई वन सदिश है और तथा उसी प्रकार के डीक्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र तीव्रता डी टू है। क्यों माने हैं दो एलिमेंट, अभी समझ में आएगा, तुरंत अच्छे से ध्यान दीजिएगा। तो डी ई वन जो आएगा हम लोगों का इसका मान वो क्या आएगा बच्चों, जल्दी बोलिए। तो के इंटू, देखिएगा हम लोग का डी ई वन जो आएगा, डी ई वन का जो मान आया, फॉर्मूला क्या होता है, तो के इंटू, ध्यान से समझिएगा, के इंटू क्यू, क्यू मतलब डी क्यू और बाई are square. अरे वाह, K into Q by R square आ गया। अब देखिए डी ई वन का मॉड आ गया, तो के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर, वाह वाह, यानी कि डी ई वन का जो मान आया आया क्या, के इंटू डी क्यू बटा R, formula simple, K into Q by R square, तो K into D Q by R square आ गया। इसी को हम लोग मान लेते हैं क्या बच्चों, हाँ अब एक्स नहीं मानेंगे क्योंकि ये दूरी एक्स है तो हम लोग इसको वाई मान लेते हैं, वाई माना, वाई माना। अब बतलाइए इसी तरह से नाउ जो डी ई टू होगा मेरे दोस्त वो क्या हो जाएगा, फिर से वही बात, डी टू सदिश का मॉड, मॉड तो के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर, यस सर आराम से होगा। इसी को भी वाई मान लिए, क्या बात है। तो बोलिए formula K into D Q बटा आर स्क्वायर, फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू बटा आर स्क्वायर, तो के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर।
होगा कि नहीं होगा? फॉर्मूला क्या होता है विद्युत क्षेत्र तीव्रता का? के क्यू बाई आर स्क्वायर. तो के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर हो गया डी वन और के इंटू डी क्यू बटा आर स्क्वायर हो गया डी टू। सो सिंपल। तो बतलाइए दोनों का मान बराबर है कि नहीं है? वाई माने है, यानी इसका मान जो है, मान मान मॉड वो वाई है, इसका भी मॉड कितना है? वाई है। तो जल्दी बोलिए, घटक तोड़ने आता है बच्चों? कंपोनेंट ब्रेक करने आता है? क्या होता है? जिधर कोण उधर कॉस। बोलिए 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 जल्दी बोलिए, जिधर कोण उधर क्या? कॉस। क्या हो जाएगा बोलिए? तो y cos अल्फा और उसके लंबवत y sine alpha, इसका भी जिधर कोण उधर कॉस, y cos अल्फा और उसके लंबवत साइन, तो y sine अल्फा। समझ में आ रहा है बाबू? एकदम आ रहा होगा अच्छे से बोलिए, ध्यान दीजिएगा, एकदम सिमिलरिटी ले रहे हैं, सिमिलरिटी लेकर के चल रहे हैं बाबू, ध्यान दीजिएगा। इस दोनों के मान को हमने क्या माना है? Y, क्योंकि दोनों का मान बराबर है, दोनों का वैल्यू क्या है? सेम है, y माना है, y माना है। अब बोलिए कि इसका मान y है, मान वेक्टर का मैग्नीट्यूड जो है y है, तो जिधर कोण उधर कॉस, यानी y cos अल्फा और उसके लंबवत साइन, तो y sin अल्फा। अरे वाह, और इसका y cos अल्फा और y sin अल्फा, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, both perpendicular components cancel to each other, उदग्र घटक जो दोनों है वो एक दूसरे को निष्फल कर देंगे। क्लियर? उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे। अब बतलाइए क्या होगा? अब जैसे ही हम बात करेंगे इस बिंदु पर P मान लेते हैं अब आसानी के लिए, तो बतलाइए उदग्र घटक जब एक दूसरे को निष्फल करेंगे तो परिणामी यही वाला ना होगा दोनों। अरे वाह, दोनों को जोड़ देंगे, रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा। तो पहले स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट जल्दी से, हो गया। चलिए अब देखिए तो बच्चों अब क्या हो जाएगा। अतः P बिंदु पर, अतः P बिंदु पर उत्पन्न पर उत्पन्न कुल विद्युत क्षेत्र तीव्रता, विद्युत क्षेत्र तीव्रता, P बिंदु पर उत्पन्न कुल विद्युत क्षेत्र तीव्रता क्या होगा? तो DE इक्वल टू हो जाएगा क्या? Y cos alpha plus y cos alpha. अभी एक छोटे से भाग के कारण लिए हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा, अभी हम छोटे से भाग के कारण लिए हैं तो छोटा सा DE माने हैं, और लास्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो पूरा हो जाएगा। ओके चलिए तो बतलाइए क्या हो जाएगा। ये कट गया, उदग्र घटक एक दूसरे को निष्फल कर देंगे, ये आप लैंग्वेज लिख लीजिएगा, इसके बाद इसके बाद आप लिख लीजिएगा vertical components cancel to each other. अब बतलाइए क्या होगा। तो यहाँ पर क्या आ गया देखिए तो y cos alpha plus y cos alpha, क्योंकि ये दोनों कट गया। अरे वाह, तो अब क्या होगा, तो DE इक्वल टू आ जाएगा टू वाई कॉस अल्फा।
तो डी इक्वल टू आ गया टू वाई के जगह कितना? वाई के जगह K D Q by R square, K D Q by R square. और जल्दी बोलिए cos alpha equal to cos alpha base by hypotenuse, cos alpha आधार बटा कर्ण। अरे वाह, तो क्या हो गया बच्चों? एक्स बटा आर. तो बोलिए D equal to two K X, two K X बटा आर क्यू और इंटू डी क्यू। वाह, अभी तो हमने एक्स निश्चित दूरी माना है। हाँ, और यहाँ पे आर जो आप देख रहे हैं, आर कैसे निकलेगा बताइए तो? कर्ण बराबर क्या हो जाएगा? रूट अंडर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। अरे वाह, सो सिंपल। देखिए तो कैसे, देखिए तो टू वाई का मान अभी जस्ट हम यहाँ से देखे हैं, K D Q by R square देखे हैं ना, देखे हैं। अब देखिएगा यहाँ से क्या हो गया कि के वाई का मान K D Q by R square और कॉस अल्फा हम लोग क्या देखे हैं, कॉस अल्फा आधार बटा कर्ण। अरे वाह, आधार बटा कर्ण, तो आधार बटा कर्ण आ गया है एक्स बटा आर, अच्छा है। तो टू के एक्स बटा आर क्यू अब इंटू डी क्यू। अब बताइए क्या कहानी बनेगा बाबू। पहले तो हम एक बात देख लेते हैं, आर क्यू को पहले हटा लेते हैं, क्या होगा सो देखिए। कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है बताइए, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है बताइए। देखिएगा, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, अच्छा है। तो कर्ण स्क्वायर बराबर होगा लंब स्क्वायर प्लस आधार square, hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square. अब आर बराबर क्या आ जाएगा, तो R square plus X square का पावर टू है तो यहाँ वन बाई टू हो जाएगा। देखिए ध्यान से, यहाँ टू है तो यहाँ वन बाई टू हो जाएगा। अब हमको चाहिए आर क्यू, आर क्यू चाहिए, तो आर क्यू अगर यहाँ करेंगे तो यहाँ भी क्यू करना होगा। R square plus X square का पावर थ्री बाई टू, वाह सिंपल। क्या कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यहाँ से पावर टू है तो इधर पावर वन बाई टू होगा, इधर क्यू करेंगे तो इधर क्यू होगा, तो क्या आ जाएगा आर क्यू के जगह पर, देखिए रखते हैं आगे, चलिए जल्दी हो गया। चलिए अब देखिए स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे आप लोग, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, ओके। चलिए इसका तो स्क्रीनशॉट ले ही लिए होंगे। लिखते हैं आगे, तो डी बराबर आ गया हम लोग का कितना, डी बराबर आ गया टू के एक्स बटा टू के एक्स बटा आर क्यू, यानी क्या R cube मतलब क्या? R square plus x square का पावर थ्री बाई टू, अब इंटू डी क्यू। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, इंटीग्रेशन में क्या हो रहा है? अभी तो ये दूरी निश्चित है, अभी तो ये दूरी निश्चित है, लेकिन अब देख रहे हैं कि जब हम लोग बात कर रहे हैं, फिर से एक रिंग में दो हिस्सा लिए हैं बाबू, ध्यान दीजिएगा, एक रिंग में हमने कितना हिस्सा लिया है? दो। एक रिंग में हमने कितना हिस्सा लिया है? दो। तो बताइए, एक ही प्लॉट में दो भाई, एक ही जमीन में दो भाई, तो एक का हिस्सा आधा होगा, दूसरे का हिस्सा आधा होगा। तो बतलाइए कि अगर पूरे पे आवेश अगर क्यू है तो आधा हिस्सा हो जाएगा क्यू बाई टू। ध्यान दीजिएगा, अगर हम दो हिस्सा माने हैं, एक ही जमीन में हमने दो हिस्सा मान लिया है, तो एक का हिस्सा आधा होगा, दूसरे का आधा होगा। तो एक का हिस्सा होगा पूरे आवेश क्यू है तो एक का हिस्सा क्यू बाई टू, तो दूसरे का हिस्सा क्यू बाई टू। अरे वाह, आधा आधा होगा, वाह वाह क्या बात है, आधा आधा हिस्सा होगा। यानी अगर इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इसका भी इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, तो जीरो से लेके क्यू बाई टू तक। देखिए बाबू ध्यान से, लास्ट रिपीटेशन, हिस्सा कहाँ से कहाँ तक, तो इस पूरे रिंग में हमने डी क्यू दो माना है, पूरे रिंग में हमने डी क्यू दो माना है, और पूरा जो माना है वो क्यू है, तो एक का हिस्सा आधा होगा, दूसरे का हिस्सा भी आधा होगा, आधा आधा होगा, यानी क्यू बाई टू होगा। वाह वाह, तो बतलाइए क्या होगा बच्चों, डी का इंटीग्रेशन ई टू के एक्स बटा R square plus x square का पावर थ्री बाई टू, और डी क्यू का इंटीग्रेशन होगा क्यू जीरो से लेके क्यू बाई टू तक। तो बतलाइए तो क्या आ गया, ई बराबर टू के एक्स बटा R square plus x square का पावर थ्री बाई टू और upper limit minus lower limit. बढ़िया, अब बताइए क्या होगा, तो टू के एक्स बटा R square plus x square का पावर थ्री बाई टू अब इंटू क्यू बाई टू। देखिए क्यू बाई टू में से जीरो जाएगा तो क्यू बाई टू, वाह। अब बतलाइए क्या आ गया यहां से, जल्दी जल्दी बतलाइए बच्चों, आ गया फॉर्मूला ओरिजिनल। यहाँ से इक्वल टू आ गया हम लोग का के इंटू, ध्यान दीजिएगा, के इंटू क्यू एक्स बटा R square plus x square का पावर थ्री बाई टू। यही तो हम शुरू में लिखे थे, देखिए तो यही लिखे थे, देखिए तो equal to k into Q x बटा R square plus x square का power three by two, k into Q x बटा R square plus x square का पावर थ्री बाई टू। अरे वाह, देखिए तो ये के इंटू क्यू एक्स, देखिए के इंटू क्यू एक्स।
के इंटू क्यू एक्स क्या है क्या है, कहाँ गया कहाँ गया? Yes K into Q X बटा R square plus X power three by two देखिए। K into Q X R square plus X power three by two यही तो है, यही तो है, देखिए तो K into Q X R square plus X square का पावर थ्री बाई टू जहाँ क्यू जो है वो कुल आवेश है, एक्स जो है वो केंद्र से दूरी है, और आर जो है वो त्रिज्या है रिंग का, और एक्स जो है केंद्र से दूरी वो तो है ही है। अब बतलाइए, यहाँ से क्यू का मान अगर आप रख देंगे, ध्यान दीजिएगा, क्यू का मान रख देंगे आप अगर lambda into two pi R, ध्यान से क्यू का मान अगर रख देंगे आप lambda into two pi R, क्यों? क्योंकि इसका पूरा लंबाई है two pi R, lambda equal to Q by L, lambda equal to Q by L, तो क्यू बाई लैम्डा के एल के जगह रख दीजिएगा टू पाई आर, तो कहानी खत्म, टू पाई आर कहानी खत्म। तो क्यू इक्वल टू आ गया क्या, lambda equal to Q by two pi R, तो Q equal to lambda into two pi R, खत्म। तो बतलाइए बच्चों, यहाँ से आप अगर रख देंगे क्यू का वैल्यू लैम्डा के फॉर्म में तो लैम्डा के फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात, अगर एक्स का वैल्यू आप जीरो कर देंगे, अगर एक्स का वैल्यू जीरो कर देंगे तो रिंग के केंद्र पर आ जाएगा। अरे वाह, एक्स जीरो तो रिंग के केंद्र पर, एक्स जीरो तो रिंग के सेंटर पर आ जाएगा। तो क्या होगा बोलिए, देखिए तो यदि x बराबर जीरो हो तो E बराबर क्या आ जाएगा, k into Q into X का मान जीरो बटा आर स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर का पावर थ्री बाई टू, तो E बराबर आ गया जीरो। यानी रिंग के केंद्र पर जो आएगा विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान वो जीरो आ गया, E बराबर आ गया जीरो। कहाँ? रिंग के सेंटर पर, केंद्र पर आ गया विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान जीरो। तो सोचिए बच्चों, अगर इस फॉर्मूला में ये आया है केंद्र से एक्स दूरी पर, रिंग के, रिंग के केंद्र से एक्स दूरी पर आया है विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान इतना, और अगर एक्स का मान जीरो कर दिया जाए तो ई बराबर आ जाएगा के क्यू एक्स का मान जीरो और बटा में आर स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर का पावर थ्री बाई टू, यानी बतलाइए जीरो बटा समथिंग बराबर जीरो। तो रिंग के सेंटर पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है। रिंग के सेंटर पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है? जीरो होता है। यानी एक समान रूप से आवेशित रिंग जो होगा उसके केंद्र पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान शून्य होता है। कैसे आया, आइए समझिए ध्यान से। अगर ये वाला पॉइंट यहां ले लिया जाए तो एक्स का मान जीरो हो गया और इस रिंग के सेंटर पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है। अगर उसको थोड़ा इमेजिन कीजिएगा तो बड़ा सिंपल है, ये रिंग है, कहीं भी एलिमेंट आप मानिए, मान लिया जाए यहाँ मान लिए तो यहाँ के कारण आगे, और यहाँ पे मान लीजिए यहाँ के कारण पीछे, कट जाएगा, जीरो हो जाएगा। आप यहाँ एलिमेंट मान लीजिए यहाँ के कारण इधर, और यहाँ मान लीजिए यहाँ के कारण इधर, तो फिर से जीरो आ जाएगा। यानी सिमेट्री है और सिमेट्री के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। सिमेट्री है तो सिमेट्री के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू जीरो हो जाएगा। ऐसे भी आप सोचे तो आसानी से आ गया बच्चों।
तो कहने का मतलब कि अगर x को ज़ीरो कर दिया जाए तो सेंटर पर पहुँच जाएँगे और सेंटर पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड जो रिंग क्या होता है वो कितना होता है ज़ीरो, क्योंकि जैसी x का वैल्यू हमने ज़ीरो रखा इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का वैल्यू ज़ीरो आ गया। X का वैल्यू ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, तो बताइए ज़ीरो बटा कुछ बराबर ज़ीरो, तो रिंग के सेंटर पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का वैल्यू ज़ीरो आ गया। इस तरह से दोनों डेरिवेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए, आए हुए भी हैं और आने का खूब चांस है, तो अच्छे से पढ़िए। अगला लेक्चर हम लोग का होगा डेरिवेशन का पोर्शन जो बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जितने सारे थे वो हमने कवर कर दिया यहाँ तक, और अब ऑब्जेक्टिव लेकर के आ रहे हैं। अच्छे से पढ़ते रहिए। Tata, bye bye.